दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो न्यू लॉन्च कॉइन होते हैं उनको कहाँ से हमको बाय करना है, जबकि वो किसी exchange के ऊपर अभी लिस्ट भी नहीं हुए हैं। तो इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस मैंने प्रैक्टिकली करके बताया हुआ है कि कैसे कैसे आपको क्या क्या प्रोसेस फॉलो करना है और यहाँ पर आप किस तरह से जो है किसी भी coin को या किसी भी टोकन को आप डायरेक्टली जो है बाय कर सकते हो। कहाँ पर आपको वो देखने को मिलेंगे, कहाँ से आपको उनको सेलेक्ट करना है एंड कहाँ पर जाकर आपको उनको बाय करना है, वो सारा प्रोसेस इस वीडियो में मैंने बताया हुआ है। और दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको क्रिप्टो मार्केट से रिलेटेड सारी टिप्स एंड न्यू अपडेट्स जो है वो टाइम टू टाइम मिलती रहती है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मैं लेकर चलता हूँ आपको मोबाइल के स्क्रीन पर। दोस्तों तो आपको सिंपली से करना क्या है, यहाँ पर क्रोम के अंदर आपको Coin market cap को ओपन कर लेना है दोस्तों, और इसको डेस्कटॉप साइट के ऊपर जाकर जो है अनेबल कर लेना है यहाँ से। एंड दोस्तों फिर आपको करना क्या है, यहाँ पर राइट में आपको थ्री लाइंस जो दिख रही है उनके ऊपर आप क्लिक करोगे जैसे ही नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी सबसे पहला जो ऑप्शन है उसी को चूज़ कर लेना है। एंड आप जब इसको चूज़ करोगे तो यहाँ पर रिसेंटली एडेड के ऊपर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा, जहाँ पर आपको सारे रिसेंटली जो न्यू लॉन्च coin है वो सारे शो हो जाएंगे। उनका टाइमिंग भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा और उनके प्राइस वगैरह सब चीज़ आप यहाँ पर जो है चेक कर सकते हो। सब कुछ यहाँ पर आपको दिख जाएगा, कौन सी उसकी ब्लॉकचेन है और किस ब्लॉकचेन पर वो बना है, यहाँ पर कितना टाइम पहले वो लॉन्च हुआ है, ये सब कुछ यहाँ पर आपके सामने है। वॉल्यूम उसका देख सकते हो आप, मार्केट कैप यहाँ पर आपको सब कुछ मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पर जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आपको उस पर्टिकुलर coin के बारे में पूरा फंडामेंटली रिसर्च कर लेना है, उसका ऑनर कौन है, वो क्या करते हैं, कंपनी किस चीज़ के ऊपर बेस्ड है और कितना उसका जो फ्यूचर में है वो स्कोप क्या है। तो बहुत सारी चीज़ें जो है देखनी होती है एक coin को जब हम बाय करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं उसके अंदर। तो दोस्तों इस तरह से आप अपनी रिसर्च करिएगा और तब जाके ही वो किसी पर्टिकुलर coin को आप बाय करिए। मैं आपको प्रैक्टिकली अभी दिखा रहा हूँ कि किस तरह से हम बाय करेंगे किसी न्यू लॉन्च coin को। तो जैसे इसी को हम ले लेते हैं वेगासीना को। तो वेगासीना का एक बार थोड़ा सा हम डिटेल देख लेते हैं। डिटेल देखने के बाद जो है इसका यहाँ से एड्रेस कॉपी कर लेंगे हम। यहाँ पर B N B smart chain B P twenty network है इसका, और यहाँ से इसका एड्रेस को कॉपी करके हम फिर जाएंगे जहाँ से मेन हमारा प्रोसेस शुरू होगा। हम अभी उसी स्टेप पर आने वाले हैं दोस्तों। तो यहाँ से आप थोड़ा सा देख लीजिए इसका volume, fully diluted market cap देख लीजिए, वॉल्यूम कितना इसका इंक्रीज़ हुआ है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ देखिए कितना 800 कुछ परसेंट जो है वॉल्यूम इंक्रीज़ हो चुका है इसका 24 आवर्स के अंदर। दोस्तों चलिए अब आपको दिखा देता हूँ इसको कैसे बाय करना है। दोस्तों इसको बाय करने के लिए हमें एक्चुअली इसका पहले क्या करना पड़ेगा, कॉन्टैक्ट एड्रेस कॉपी करना पड़ेगा, फिर हमें किसी डिसेंट्रलाइज्ड exchange की ज़रूरत पड़ेगी जिसमें आप ले सकते हो ट्रस्ट वॉलेट को। ट्रस्ट वॉलेट एक बहुत अच्छा जो डिसेंट्रलाइज जो है एक प्लेटफॉर्म है, वहाँ पर आप लगभग न्यू लॉन्च कॉइन सभी को आप वहाँ से बाय कर सकते हो। तो चलिए फटाफट से कॉन्टैक्ट एड्रेस को कर लेते हैं कॉपी और इसके बाद चलते हैं ट्रस्ट वॉलेट के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर ट्रस्ट वॉलेट के ऊपर हम आ चुके हैं, ये देख सकते हो आप मेन बैलेंस में 8.36 जो है USD अभी अवेलेबल है। इसके बाद हमें करना क्या है, राइट साइड में कॉर्नर में क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको उस टोकन को या उस कॉइन को जो है आपको सर्च कर लेना है। नाम से डाल के, नाम से नहीं आता तो वो कॉन्टैक्ट एड्रेस जो कॉपी किया था वही यहाँ पर पेस्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है उस कॉइन का या उस टोकन का एड्रेस आ जाएगा। अगर तब भी नहीं आता तो अब देखिए क्या करना है, ऐड कस्टम टोकन लिखा आ रहा है ना, इसके ऊपर ही क्लिक करना है। तो ऐड कस्टम टोकन के ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों, यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पर आपका नेटवर्क है और कॉन्टैक्ट एड्रेस है। तो नेटवर्क आपको जो है स्मार्ट चेन bnb जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद एड्रेस में आपको वही कॉन्टैक्ट एड्रेस पेस्ट कर देना है जो आपने कॉपी किया था। ये सारी डिटेल्स अपने आप यहाँ पर आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, डेसिमल्स वगैरह सब यहाँ पर फिलअप ऑटोमेटिकली हो जाते हैं। तो अभी आपको यहाँ पर डन पर क्लिक कर देना है। ऊपर कॉर्नर में राइट साइड में डन का ऑप्शन आ रहा है, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो ये जो टोकन है, ये जो कॉइन है, ये ऐड हो जाएगा आपके ट्रस्ट वॉलेट के होम पेज पर। तो अभी हमें सेंड क्या करना है, हमें चले जाना है बैक, और बैक जाके हमें जाना है डी एप्स में। डी एप्स में जाके हमें जो है pancake swap को सर्च कर लेना है। देखिए pancake swap पॉपुलर में ही जाके करें तो ज़्यादा बेटर है। तो पॉपुलर में pancake swap को सर्च करके उसको ओके कर देना है। नेक्स्ट इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा और यहाँ से शुरू होता है इसको बाई करने का प्रोसेस। अब आपको करना क्या है कि जो ऊपर bnb का साइन आ रहा है, अगर वहाँ इथेरियम का है तो आपको स्मार्ट चेन को इसको सेलेक्ट कर लेना है इथेरियम की जगह। तो जैसे स्मार्ट चेन को सेलेक्ट कर लोगे दोस्तों, नीचे फिर आपके सामने सेकंड ऑप्शन में हमें क्या करना है, हमें अपने वॉलेट को कनेक्ट कर लेना है। वॉलेट को कनेक्ट करने के लिए यहाँ पर कनेक्ट लिखा आएगा इस तरह से, तो आप इसको क्लिक करोगे, आपको ट्रस्ट वॉलेट के चूज़ कर लेना है। ट्रस्ट वॉलेट को चूज़ करते ही आपका जो वॉलेट है वो कनेक्ट हो जाएगा। अब नीचे आएंगे तो नीचे देखेंगे यहाँ पर bnb और केक का ऑप्शन है, तो केक के ऑप्शन के ऊपर ही क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करते ही जो है अभी नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए सेलेक्ट ए टोकन, उस टोकन को सिलेक्ट करना है, उसका नाम डाल के या उसका कॉन्टैक्ट एड्रेस डाल के यहाँ से वो टोकन जो आपके सामने शो हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर कुछ वार्निंग शो होगी, इसको आपको जो है इंपोर्ट कर लेना है। I understand पे क्लिक करके इसको इंपोर्ट कर लेना है। तो इंपोर्ट जैसे ही आप कर लोगे यहाँ पर ये ऐड हो जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें यहाँ पर क्वांटिटी फिल करनी है, वेगास कितने आपको जो है बाय करने हैं, अपने bnb के अकॉर्डिंग आप उसको बाय करेंगे। तो क्वांटिटी जैसे मैंने फिल कर दी है, मैं इतने जो bnb से जो है बाय करना चाहूँगा। तो सिंपली से स्वैप के ऊपर क्लिक कर देना है और जैसे एक पॉपअप विंडो शो होगा, यहाँ पर कंफर्म स्वैप कर देना है हमें। कंफर्म स्वैप करते ही दोस्तों यहाँ पर देखिए वेटिंग फॉर कंफर्मेशन, तो यहाँ पर स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट कॉल जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगी। यहाँ पर इसको अप्रूव कर देना है। अप्रूव करते ही दोस्तों ये प्रोसेस जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा। देखिए ट्रांजैक्शन सबमिटेड हो चुका है। अभी इसकी आप डिटेल्स देख सकते हो। यहाँ से हम बैक जाएंगे और ट्रस्ट वॉलेट के होम पेज पर आकर यहाँ पर इसको जो है रिफ़्रेश कर देंगे एक बार। रिफ़्रेश करने के बाद ये सारा हमारा जो है वेगासिनो यहाँ पर शो हो जाएगा, कितना हमने वेगासिनो जो है वो परचेज़ किया था। अभी इसकी डिटेल देखने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देना वेगासिनो के ऊपर। ये भी आप चेक कर सकते हो कितने आपने बाय किए हैं, कितने अमाउंट में बाय किए हैं। एंड और डिटेल देखने के लिए आपको जो है बैक करके bnb को सेलेक्ट करना है और bnb को सेलेक्ट करके आपको सारा डिटेल्स यहाँ पर शो हो जाएगा। देखिए यहाँ पर स्टेटस आप चेक कर सकते हो एंड नेटवर्क फ़ी भी यहाँ पर काफ़ी देखिए कम लगी है, बहुत ज़्यादा नेटवर्क फ़ीस यहाँ पर नहीं लगती है। और मोर डिटेल के ऊपर अगर क्लिक करोगे तो और भी सारी डिटेल्स आपको दिख जाएगी। आप सीधा बीएससी स्कैन के ऊपर चले जाओगे, वहाँ से आपको सारा डिटेल मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप किसी भी न्यू लॉन्च कॉइन को जो है टोकन को आप कभी भी जो है बाय कर सकते हो। बस आपको जो है ट्रस्ट वॉलेट को अपने जो मोबाइल के अंदर जो है इंस्टॉल कर लेना है, उसको क्रिएट कर लेना है ट्रस्ट वॉलेट को। और क्रिएट कैसे करते हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप वहाँ पर जाकर उसको फॉलो करके अपना ट्रस्ट वॉलेट जो है वो बना सकते हो। दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ और बतानी चाहूँगा कि जो न्यू लॉन्च कॉइन होते हैं उनके अंदर अच्छा खासा प्रॉफिट जो है आ, लिया जा सकता है। जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर होते हैं, बड़े-बड़े ट्रेडर्स होते हैं, वो ऐसे ही करते हैं, न्यू लॉन्च कॉइन को ही वो बाय करते हैं और शॉर्ट टर्म में उसमें अच्छा खासा प्रॉफिट जो है वो वहाँ पर बना लेते हैं दोस्तों। तो ज़्यादातर लोग बिगनर्स ये सोचते हैं कि न्यू लॉन्च कॉइन कहाँ से हमें मिलेगा और किस तरह से हम उसको बाय करेंगे ताकि हम भी अच्छा प्रॉफिट जो है बना सकें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में यही बताने की कोशिश की मैंने आपको और पूरा प्रोसेस आपको प्रैक्टिकली करके दिखाया। और जो न्यू लॉन्च कॉइन होते हैं आप उनको Coin market cap के अलावा coin gecko के ऊपर भी जो है सर्च कर सकते हो, वहाँ पर भी आपको कुछ कॉइन्स थोड़ा डिफरेंट आपको वहाँ पर भी मिल जाएंगे। तो आप किसी भी प्लेटफॉर्म से सेम वे में आप सर्च करके बाय कर सकते हो दोस्तों। तो आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों। और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।